नमस्कार, मैं Dr.Swati S.Mishra आज कई दिनों बाद मैं आप सबके सामने उपस्थित हूँ एक नए टॉपिक को लेकर के, जो टॉपिक है हमारा Social Stratification. अ, मैंने आप लोगों को अपने कम्युनिटी के थ्रू, अ, लगातार अवेयर किया कि मैं किस वजह से नहीं आ रही हूँ। मैं एक महीने बहुत ज़्यादा बीमार थी, हर बार मुझे पॉलन एलर्जी हो जाती है। साथ में मेरे कॉलेज में नैक एग्रीडेशन के लिए टीम आने वाली थी, नैक विजिट के लिए, तो, अ, उसमें भी हम लोग की बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। तो एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम जहाँ काम कर रहे हैं उसे भी हमें देखना है। तो कुछ ये दो इश्यूज मेजर थे और सबसे बड़ा इशू मेरा हेल्थ इशू था। आप देख सकते हैं कि मैं कितनी, अ, वीक, अ, लग रही हूँ, आंखों के नीचे गड्ढे भी हो गए हैं, अ, पर ज़िंदगी है, आगे बढ़ती है। अब मैं कंटिन्यूअस वीडियो आप लोगों को देती रहूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Social Stratification की थ्योरी। अ, ये वीडियो मैं Social Stratification की थ्योरी लेके आई हूँ। उसके बाद मैं कुछ अगर फैक्ट्स एंड फिगर्स मुझे मिलते रहेंगे मैं वो प्रोवाइड करूंगी, और नहीं तो इसके बाद जो थ्योरीज है Social Stratification से रिलेटेड, मेनली जो वेबेरियन थ्योरी है उसको मैं लेकर के आपके सामने आऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इधर वीडियो न डालने की वजह से सब्सक्राइबर रेट जो है वो बहुत धीमा हो गया है, बहुत धीमा हो गया है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो आज हमें जो टॉपिक पढ़ना है वो पढ़ना है Social Stratification. ठीक है, स्ट्रेटिफिकेशन जो टॉपिक है वो अपने आप में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है sociology में। और अगर देखा जाए तो ये सो, Social Stratification का टॉपिक ना हम जियोलॉजी से लिए हुए हैं। जियोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं? जियोलॉजी में हम, हम लोग बेसिकली पढ़ते हैं कि अर्थ के अंदर का स्ट्रक्चर। जब आप अर्थ के अंदर का स्ट्रक्चर देखेंगे ना तो अर्थ के जो अंदर के स्ट्रक्चर मतलब फ्रॉम हम अगर, आ, हम मतलब जो लेवल है जिस पे हम रहते हैं उससे अगर हम नीचे की तरफ जाए तो सबसे पहले क्रस्ट होता है जिसपे हम रहते हैं उसको क्रस्ट कहते हैं। फिर उसके नीचे मेंटल होता है जो लिक्विड पार्ट होता है अर्थ का, और फिर अगेन जो सबसे भीतर का हिस्सा होता है उसे हम कोर कहते हैं, जो अगेन सॉलिड होता है। कैसे सॉलिड होता है, अब ये ज्योग्राफी का पार्ट है फिर भी मैं बता देती हूँ कि ऊपर का लेवल क्रस्ट जिसपे हम रहते हैं, क्रस्ट से जब हम नीचे की तरफ अर्थ के अंदर की तरफ जाएंगे तो मेंटल होता है। मेंटल लिक्विड फॉर्म में रहता है क्योंकि वहां टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहता है, तो टेम्परेचर ज्यादा रहने की वजह से लिक्विड फॉर्म में रहती हैं जो भी चीजें होती हैं। फिर कोर में जाएंगे वहां भी टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहता है, पर वहां सॉलिड कैसे होता है क्योंकि वहां पर प्रेशर भी बहुत ज्यादा होता है, तो प्रेशर की वजह से जो लिक्विड चीजें होती हैं वो सॉलिडिफाई कर जाती हैं। तो कोर जो है वो solid, mantle liquid and crust जो है अगेन सॉलिड पार्ट में रहता है। तो आप देख रहे हैं ना कि ये लेवल है, लेवल किस तरह से अलग-अलग लेवल में हमारा अर्थ का है। इसी कॉन्सेप्ट को लेकर के sociology में भी बात उठती है कि जो हमारा समाज है, जो हमारी सोसाइटी है, वो अलग-अलग लेवल में स्ट्रेटिफाइड है, ठीक है, अलग-अलग लेवल में बटी हुई है, मतलब स्ट्रेटिफाइड है। तो ये कॉन्सेप्ट जियोलॉजी से बेसिकली लिया गया और इसे अब हम कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझेंगे। तो अगर एक टर्म मैंने यहाँ पर दिया है egalitarian society. What is egalitarian society? Egalitarian society actually means कि there is no division. ऐसा समाज जहां पर कोई डिवीजन ना हो, जहां पर सभी लोग इक्वल हो, all peoples are, all members are equal. ये हो सकता है क्या? Is it true concept? No, नहीं। इगैलिटेरियन सोसाइटी एक स्वप्नदर्शी समाज की तरह है, यूटोपियन सोसाइटी की तरह है, जो वास्तविकता में नहीं पाई जाती है। मतलब कि जो इनइक्वालिटी का कंसेप्ट है वो हर समाज में लागू है। इनइक्वालिटी का आधार कुछ भी हो सकता है। हम कब कहीं पर धर्म के आधार पे इनइक्वल है, कहीं पर हम कास्ट के आधार पे इनइक्वल है, कहीं पर हम सेक्स के आधार पे इनइक्वल है, कहीं पावर, कहीं प्रेस्टीज, कहीं वेल्थ, इन इन आधारों पे हम अनइक्वल हैं। बट अनइक्वल तो है ही, मतलब कोई भी ऐसा समाज नहीं है जहां इक्वालिटी हो, मतलब no society is egalitarian in nature. Okay, आगे हम बढ़ते हैं। When we move from simple to complex society, आप जानिए अगर सोसाइटी का इवैल्यूएशन, इवोल्यूशन आप जान रहे हैं, इवैल्यूएशन नहीं इवोल्यूशन मतलब उद्भव। अगर हम समाज का उद्भव पढ़ते हैं, हमने मार्क्स को भी पढ़ा है, हमने मॉर्गन को भी पढ़ा है, ये सब सोसाइटी के इवोल्यूशन की बात करते हैं कि किस तरह से सोसाइटी इवॉल्व हुआ होगा। तो आप सभी जानते हैं कि पहले जो सोसाइटी थी वो सिंपल नेचर की थी, ठीक है, सिंपल सोसाइटी थी। सिंपल सोसाइटी का मतलब हुआ कि वहां पर डिवीजन नहीं था, ठीक है, डिवीजन ऑफ लेबर नहीं था, हर व्यक्ति हर काम को करता था, उतनी ज्यादा स्पेशलाइजेशन नहीं होती थी। मतलब आज हम देखते ना कि आ, मतलब डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, मेडिकल प्रोफेशन के लोग हैं, मतलब हर टीचर्स हैं, हर प्रोफेशन के लोग अलग-अलग हैं। इवन हर प्रोफेशन में भी स्पेशलाइजेशन है। आप sociology में ही स्पेशलाइजेशन को देख सकते हैं, कोई sociology ऑफ इन्वायरमेंट का स्पेशलाइज्ड है, कोई अर्बन sociology का, कोई रूरल sociology का, कोई sociology ऑफ डेवलपमेंट का, तो हर जगह स्पेशलाइजेशन है। मेडिकल प्रोफेशन में देखें तो कोई आँख का डॉक्टर है, कोई नाक का डॉक्टर है, कोई किडनी का डॉक्टर है, कोई लंग्स का, कोई लीवर का, कोई हार्ट का, इस तरह से अलग-अलग स्पेशलाइजेशन है। बट जो सिंपल सोसाइटी थी वहां पर स्पेशलाइजेशन नहीं होता था, वहां पर डिवीजन ऑफ लेबर नहीं था। But when we move from simple to complex society, जैसे जैसे हम साधारण समाज से जटिल समाज की ओर आगे बढ़े, हम कॉम्प्लेक्स सोसाइटी की ओर बढ़े, तो कॉम्प्लेक्स क्यों हुआ समाज? क्योंकि वहां पर स्पेशलाइजेशन हुआ, वहां पर डिवीजन ऑफ लेबर हुआ, वहां पर इनइक्वालिटी हुई। जैसे जैसे डिवीजन ऑफ लेबर, स्पेशलाइजेशन बढ़ते जाता है, वैसे वैसे समाज में इनइक्वालिटी बढ़ती जाती है। हर व्यक्ति अब जो स्पेशलाइज्ड होगा वो ऑब्वियस सी बात है ना, वो स्ट्रेटा में ऊपर होगा। जो व्यक्ति स्पेशलाइज्ड नहीं होगा वो स्ट्रेटा में नीचे होगा। आप खुद देख लीजिए, जिसको sociology का ज्ञान बहुत अच्छे से डेप्थ में होगा वो सोशल सिस्टम में, आप अपने सोशल इंस्टीट्यूशनल सिस्टम में वो स्ट्रेटा में ऊपर होगा। जो बहुत इन डेप्थ नॉलेज नहीं रखता होगा वो स्ट्रेटा में नीचे होगा। तो जैसे जैसे when we move from simple society to complex society, there is social inequality. Social inequality increases from social uh, societal evolution. Okay, अब इसके पीछे रीजन क्या है, why the society is unequal, क्यों समाज इनइक्वल है, मैंने बताया इससे पहले भी। और बेसिकली ये तीन कारणों से हमें समाज इनइक्वल दिखता है, मतलब पावर की वजह से, प्रेस्टीज की वजह से एंड वेल्थ। ठीक है, these three are the main reason of unequal society. Okay, unequal society. What is power? Power क्या है? Degree to which individuals or groups can impose their will on the others. कितनी हद तक एक व्यक्ति अपनी इच्छा शक्ति दूसरों पर थोप सकता है, ठीक है, विद और without the consent of those others. जिसके ऊपर थोप रहा है उसका कंसेंट हो या ना हो, पर कितनी डिग्री तक, कितनी हद तक वो अपने इच्छा शक्ति को दूसरों पर थोप रहा है, इसको कहते हैं पावर। ओके, प्रेस्टीज क्या होता है? Amount of esteem, honour associated with social social patterns, equalities of individual and style of life. अब प्रेस्टीज क्या है कि आप आपके पद के साथ आपकी कितनी प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है, ठीक है, प्रतिष्ठा को ही हम प्रेस्टीज कहते हैं। और वेल्थ क्या है, आप जानते हैं, मटेरियल पोजेशंस, कि आपका भौतिक संसाधनों पे कितना आधिपत्य है, कितना कंट्रोल है, how much you have control on your on materialistic things of life like land, buildings, money, property etcetera. Okay, in three terms में, in terms of power, prestige, wealth, हम समाज में इनइक्वालिटी देखते हैं। कैसे? किसी व्यक्ति के पास अगर वो ज्यादा पावरफुल है, दैट मीन्स जो समाज का स्ट्रेटा है वो उसमें ऊपर है, ठीक है। किसी व्यक्ति के पास पावर नहीं है मान लीजिए, बट प्रेस्टीज है, उसकी प्रतिष्ठा समाज में बहुत ज्यादा है, वो भी Social stratification पे ऊपर है। और अगर किसी व्यक्ति के पास वेल्थ है, मतलब अगर पावर भी नहीं है, प्रेस्टीज भी नहीं है, बट वेल्थ पोजेशनिंग है, उसके पास लैंड बहुत ज्यादा है या उसके पास नगद रुपए बहुत ज़्यादा है, या उसके पास प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा है, तो वो भी Social Stratification पे हायर हायरार्की में होगा। अब एक यहाँ शब्द आता है, अब आप सोच रहे होंगे कि मैडम फिर सोशल इनइक्वालिटी और Social Stratification क्या एक ही कॉन्सेप्ट है? Is the social inequality and social stratification are similar concept? No. Social inequality and social stratification are both separate concept. दोनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट है। अब मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगी कि सोशल इनइक्वालिटी क्या है एंड Social Stratification क्या है। ओके, अब हम देखते हैं कि the term social inequality simply refers to the existence of socially created inequality. So जब इनइक्वालिटी की बात आ गई तो वो अलग चीज है और सोशल इनइक्वालिटी की बात आ गई तो अलग चीज है। मतलब जब सोशल जुड़ गया, मतलब कि वो कैसा कॉन्सेप्ट हुआ, वो सोशली क्रिएटेड कॉन्सेप्ट हुआ जिसे समाज ने बनाया है, ठीक है, ऐसे नेचुरल नहीं था, जिसे समाज ने बना दिया कि असमानता दिख रही, समाज ने जब असमानता बना दिया तो वो क्या हो गया, सोशल इनइक्वालिटी। और Social Stratification क्या है, is a particular form of social inequality. Social inequality के बहुत सारे फॉर्म है, उसमें एक फॉर्म है Social Stratification. मतलब सोशल इनइक्वालिटी पिता है तो Social Stratification उसका कई बेटों में एक बेटा है, ठीक है। अभी मैं और समझा देती हूँ, ठीक है। It refers to the presence of distinct social groups which are ranked one above the other in terms of factors such as prestige and wealth. देखिए सोशल इनइक्वालिटी क्या है, समाज जिस असमानता को बना दे, ठीक है, चलिए असमानता भी बन गई, बट जब इस असमानता को हम रैंक करने लगे, जैसे असमानता है कि कोई गोरा है और कोई काला है, ठीक, ये होगी सोशल इनइक्वालिटी। बट, बट क्या है कि इसमें जब हम रैंकिंग करने लगे, मतलब कि गोरे जो हैं वो समाज में उच्च स्थान पे हैं और जो काले हैं वो समाज में निम्न स्थान पे हैं, ठीक है, हम लोगों ने रैंकिंग कर दिया ना, यही रैंकिंग क्या हो गई, Social Stratification हो गई, ठीक है। कंसेप्ट समझ में आया? जैसे आपको मैं बहुत सारे डिफरेंसेस समाज में बताती हूँ कि हम कई आधार पे एक दूसरे से अलग हैं, लाइक हम सेक्स के आधार पे अलग हैं, कोई मेल है, कोई फीमेल है, कोई यूनिक्स है। वेल्थ के आधार पे हम एक दूसरे से अलग हैं, किसी के पास ज्यादा धन है, किसी के पास कम धन है, ठीक है। स्किल के आधार पे हम अलग हैं, कोई बहुत स्किल्ड हमें दिखता है, कोई कंप्यूटर में स्किल्ड है, कोई पेंटिंग्स में स्किल्ड है, कोई आर्ट एंड क्राफ्ट में स्किल्ड है, कोई स्टिचिंग एंड एम्ब्रॉयडरी में स्किल्ड है, बहुत तरह के स्किल्डनेस होते हैं ना, तो अलग-अलग आधार पे लोग स्किल्ड हैं। अब कलर के आधार पे भी डिफरेंसेस समाज में देखी जाती, असमानता दिखी जाती है। कोई गोरा है, कोई काला है, कोई ब्रिटिश रंग का है, ये सब सारे कलर्स दिखते हैं। स्टेटस के आधार पे भी देख सकते हैं कि किसी का स्टेटस जो है वो हाई है सोसाइटी में, किसी का स्टेटस लो है, ठीक है। कलर मैंने दो बार लिख दिया, ये स्टेटस और कलर। पावर के आधार पे हमें दिखता है किसी के पास ज्यादा शक्ति समाज में दिखती है और किसी के पास कम शक्ति दिखती है। ज्योग्राफी के आधार पे भी कोई मुंबई में रहता है तो कोई झारखंड के सुदूर गांव में रहता है, ज्योग्राफी के आधार पे भी हम अलग हैं, ठीक है। When society attach value to such differences, ध्यान रखिएगा, this is one of the most most important line कि जब इसी डिफरेंसेस के साथ हम वैल्यू अटैच कर दे, ठीक है। अभी तक सोसाइटी में डिफरेंस है, differences is is a good concept. Difference अगर है सोसाइटी में तो वो कोई बात नहीं है, कोई गोरा है, कोई काला है, कोई ऊंचा है, कोई नीचा है, कोई सफेद है, कोई ब्लैक है, कोई मुंबई जैसे बहुत डेवलप्ड सिटी में रहता है, कोई झारखंड के गांव में रहता है, किसी के पास ज्यादा पैसा है, किसी के पास कम पैसा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। डिफरेंसेस जो है कॉन्सेप्ट, कोई दिक्कत नहीं, बट जब इन्हीं डिफरेंसेस के साथ वैल्यू अटैच हो जाए, वैल्यू क्या अटैच हो जाए, सुपीरियरिटी और इंफीरियरिटी का, डिजायरेबिलिटी और अनडिजायरेबिलिटी का, यहीं से मामला तो गड़बड़, ठीक है। क्या गड़बड़ कि जो गोरे हैं वो सुपीरियर हैं, जो काले हैं वो इंफीरियर हैं। अब पूरा जो एक कंपनी है, आप सभी उस कंपनी को जानते हैं, मैं नाम नहीं लूंगी यहाँ पर, उसने तो पूरी क्रीम ही बेच दी इसी मामले पे ना, बेच दिया ना, लगाते ही आप क्या हो जाएंगे, गोरे हो जाएंगे, और गोरा मतलब कि समाज में हाई हायरार्की पे, तब तो मामला गड़बड़ हुआ और उस कंपनी के लिए तो मामला बल्ले बल्ले हो गया। That is the main reason. तो ये डिफरेंसेस के साथ जब वैल्यू जुड़ जाए, desirable and non desirable, undesirable मतलब कि कोई चीज आपके लिए आवश्यक हो जाए और कोई चीज अनावश्यक हो जाए, जैसे कि मुंबई में रहने वाला जो है वो डिजायरेबल है और झारखंड के गांव में रहने वाला नॉन डिजायरेबल है, ठीक है। ये वैल्यू जुड़ना ही समाज के लिए घातक हो गया बच्चा, ठीक है। इस इस वैल्यू को हमें उखाड़ के हटाना होगा। पर ठीक है, Social stratification के तर्क वालों का कहना है कि ये जरूरी भी है समाज में ना, नहीं जरूरी रहेगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
कोई काम भी नहीं ठीक से पढ़ कर पाएगा। तो now social differences no longer remains differences but becomes inequality. और यही जब वैल्यू जुड़ गई तो अब जो डिफरेंसेस थे समाज में, असमानता थी समाज में, डिफ, मतलब डिफरेंसेस मतलब अंतर जो था समाज में, वो असमानता में बदल गया। अंतर, असमानता और क्या हो गया, जब उसमें रैंकिंग जुड़ गई तो वो स्तरीकरण हो गया, samajik starikaran मतलब Social stratification. फिर से तीनों का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर कर लीजिए, differences, inequality and stratification. Differences मतलब अंतर, गोरे और काले का, लंबे और छोटे का। इसमें वैल्यू जुड़ गई कि गोरा हमारे लिए सुपीरियर है और काला इंफीरियर है, गोरा डिजायरेबल है और काला नॉन डिजायरेबल है। आपको याद होगा जो जो मैरिज ब्यूरो वाले चलाते हैं तो उसमें निकालते हैं ना डिजायरेबल क्वालिटीज, तो डिजायरेबल <coughs> सॉरी अभी भी एलर्जी का थोड़ा असर है। डिजायरेबल क्वालिटीज में क्या देखते हैं, डिजायरेबल क्वालिटीज में लिखते हैं कि the girl should be fair. Girl जो है <coughs> अगेन सॉरी, गर्ल जो है वो गोरी होनी चाहिए, ये डिजायरेबल क्वालिटीज में रख देते हैं। और जब यही वैल्यू रैंकिंग में जुड़ जाए कि गोरा वाला समाज में उच्च स्थान पे, काला वाला समाज में निम्न स्थान पे, लंबा वाला समाज में उच्च स्थान पे, छोटा समाज में निम्न स्थान पे, तो ये क्या बन गया, Social stratification. मेरे ख्याल से आपको difference, inequality and social stratification का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं कि differences differences are created by nature, man create inequality. Clear है ना कि डिफरेंसेस जो बनाया गया है वो तो नेचर ने बनाया, प्रकृति ने बनाया। प्रकृति ने किसी को काला बना दिया, किसी को गोरा बना दिया, किसी को ऊंचा बना दिया, किसी को नीचा बना दिया। उसने ये तो नहीं कहा ना कि भाई देख लो जो गोरे हैं वो चोट बहुत ऊंचे स्थान पे, जो काले हैं उनका कोई मतलब नहीं। ऐसा तो प्रकृति ने नहीं कहा, ऐसा तो हमारा नेचर नहीं कहा। इसको कौन कर दिया, इसको मैन ने कर दिया, हम इंसानों ने कह दिया कि नहीं भाई मैं तो गोरी लड़की से ही शादी करूंगा। अगर आप लोग में से जो सुन रहे हैं, अगर आप मेल हैं तो आप कहते हैं ना मैं तो गोरी लड़की से शादी करूंगा, काली से तो नहीं करूंगा। जो लड़कियां होती हैं वो तो कहती है भाई आई वांट टॉल बॉय, मुझे लंबे लड़के पसंद है। अरे भाई छोटे का क्या होगा। ये सारी चीजें, आप खुद लंबी हो तो लंबे को सोचो, आप खुद छोटी और लंबे को सोच रहे हैं, आप खुद काले और गोरे को सोच रहे हैं। ये जो इनइक्वालिटी बना दी इंसान ने, ठीक है, और जब यही इनइक्वालिटी एक पैटर्न में सेट हो गया, ठीक है, तो वो बन गया Social stratification. जब यही इनइक्वालिटी स्ट्रेटा में बढ़ गया, कि सबसे गोरा सबसे ऊपर, विटिश थोड़ा नीचे, ब्लैक एकदम नीचे और सबसे ज्यादा ब्लैक एकदम नीचे। These inequalities occur in a specific pattern and these patterns are understood through the concept of social stratification. Okay, now you clear? Hmm. अब हम डेफिनेशन देखते हैं, Social stratification के अलग-अलग डेफिनेशंस देखते हैं। ये अभी तो मैं एक जनरल कॉन्सेप्ट बता रही थी, बट मुझे, हम लोग को बीइंग अ सोशियोलॉजिस्ट कुछ डेफिनेशंस भी पढ़ने हैं अपने आंसर में। भाई क्या लिखेंगे, स्वाति मैडम के तो डेफिनेशन लिखेंगे नहीं, आपको किसका लिखना होगा, सदरलैंड, मैक्सवेल का, ऑगबर्न निमकॉफ का, इन लोगों का डेफिनेशन लिखना होगा। तो एक जनरल डेफिनेशन है कि social stratification is a process, samajik starikaran वह प्रक्रिया है in which social inequalities exist in the form of structural hierarchy. ठीक है, क्या है कि samajik starikaran एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम एक स्ट्रक्चरल हायरार्की देखते हैं, one place above the other. हमने कई बार बताया कि स्ट्रेटा में चीजें सेट होती हैं। सदरलैंड एंड मैक्सवेल का डेफिनेशन क्या है कि as a process of differentiation which place some people higher than the other. यही बार बार मैं बता रही हूँ कि कुछ व्यक्ति को हायर स्ट्रेटा पे रख दो, कुछ को लोअर स्ट्रेटा पे रख दो, that is called stratification. Okay, Ogburn and Nimkoff का क्या है, the process by which individuals and groups are ranked in more or less enduring hierarchy of status is known as stratification. Hindi में भी मैंने इस डेफिनेशन को लिखा है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्तियों और समूहों की स्थिति के अधिक या कम स्थायी पदानुक्रम में स्थान दिया जाता है उसे स्तरीकरण कहते हैं। ये डेफिनेशंस के कुछ की पॉइंट्स याद करके आप इसको लिख सकते हैं अपनी भाषा में, वो की पॉइंट्स आपको याद रखना होगा कि क्या ये कह रहे हैं ऑगबर्न और निमकॉफ। देखिए Social stratification एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। प्रक्रिया एक दिन में पूरी नहीं होती है, ये चलती रहती है, चलती रहती है। तो इसमें क्या है कि individual and groups are ranked in one और मोर, one or more less enduring hierarchy of status. ठीक है, इसमें हायरार्की बना दी जाती है। क्लियर है? आगे एक और डेफिनेशन है, वो है लुंडबर्ग का। लुंडबर्ग क्या बोलते हैं कि a stratified society is one marked by inequality by differences among people that are evaluated by them as being lower and higher. एक स्तरीकृत समाज एक असमानता से चिन्हित है जिसमें लोगों को निम्न एवं उच्च के रूप में मूल्यांकित किया जाता है। यही है, मैंने बार-बार ये बताया कि जिसमें हम लोअर और हायर स्ट्रेटा में चीजों को बांट देते हैं। इसी तरह नेक्स्ट डेफिनेशन है जिस्बर्ट का। जिस्बर्ट क्या कहते हैं कि social stratification is the division of society. इन्होंने समाज का डिवीजन बता दिया।
ठीक है, into a permanent, permanent groups of category linked with each other by the relationship of superiority and subordinates। ठीक है, कौन सी बात करें, ये superiority on and subordinates की बात करें, मतलब वही हुआ लोअर और हायर, लोअर को इन्होंने सबऑर्डिनेट्स कह दिया और हायर स्ट्रेटा को इन्होंने सुपीरियरिटी कह दिया। ठीक है, इसी तरह रेमंड डब्ल्यू मरे का एक डेफिनेशन है कि social stratification is horizontal division. देखिए इस तरह का हॉरिजॉन्टल डिवीजन है सोसाइटी का, जिसमें हम हायर और सोशल, सॉरी हायर और लोअर सोशल यूनिट्स में किसी चीज को डिवाइड करते हैं। ये हायर पे हुआ, ये लोअर पे हुआ, ये हायर पे हुआ, ये लोअर पे हुआ। ओके, तो रेमंड डब्ल्यू मरे का ये डेफिनेशन है। और लास्ट एक डेफिनेशन है मेलविन ट्यूमिन का। मेलविन ट्यूमिन ने बहुत काम किया Social Stratification पे। तो social stratification refers to arrangement of any social groups और society into hierarchy of positions that are unequal with regards to power, property, social evaluation and psychic gratification. देखिए ये इन्होंने क्या बोला ना, इन्होंने कुछ बता दिया कि इन्होंने अपने डेफिनेशन में बता दिया कि किन किन आधार पे लोअर और हायर स्ट्रेटा होता है। तो पावर की वजह से, प्रॉपर्टी की वजह से, सोशल इवैल्यूएशन की वजह से एंड साइकिक ग्रेटिफिकेशन की वजह से। साइकिक ग्रेटिफिकेशन मतलब कि मानसिक संतुष्टि के आधार पे। ये लाइट चली गई इसलिए थोड़ी सी रोशनी कम हो गई है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो उन्होंने मेलविन ट्यूमिन ने ये डेफिनेशन दिया। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं फॉर्म्स ऑफ Stratification की बात कर रही हूँ कि आखिर Stratification के क्या-क्या फॉर्म्स हैं, किन-किन आधारों पे Stratification होता है। तो एक टीबी बोटोमोर का सबसे अच्छा इन्होंने फॉर्म्स ऑफ Stratification बताया। उसमें इन्होंने बताया कि slavery, estate system, caste and social class, ये चार वजह है किसी भी समाज में Stratification के, ठीक है। ये चार फॉर्म में हमें सोसाइटी स्ट्रेटिफाइड दिखती है। स्लेवरी, स्लेवरी अगर हम देखें तो इट इज अर्लीस्ट फॉर्म, पहले के समय में देखा जाता था। आज के डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हम स्लेवरी का सिस्टम नहीं देखते हैं, पर अर्लीस्ट फॉर्म था, अमेरिका वगैरह में भी बहुत ज़्यादा था। Slave don't have citizenship right, जो स्लेव होते थे उन्हें सिटीजनशिप राइट नहीं था। Existed in most part of the Europe, Europe में ज़्यादा स्लेवरी सिस्टम पाया जाता था। और ये कब की बात है, लगभग पाँच, मतलब पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व, जो बीसी में भी पांचवी छठी शताब्दी माना जाता है, 500 टू 600 बीसीई। फिर आया एस्टेट सिस्टम, ठीक है, जागीर व्यवस्था जिसको हम कहते हैं एस्टेट, स्टेट नहीं एस्टेट।
Developed as a result of development of feudal system. जैसे जैसे फ्यूडल सिस्टम आया, जमींदारी व्यवस्था आती गई, ऐसे ऐसे ये जागीर व्यवस्था भी बढ़ती चली गई। ये सत्रहवीं शताब्दी के आसपास पूरे यूरोप में विकसित थी और estate having special privilege and duties, जो एस्टेट होते थे, जो जागीर होते थे, उनको स्पेशल प्रिविलेजेस, स्पेशल प्रिविलेजेस और स्पेशल ड्यूटीज उनको मिलती थी। एस्टेट में तीन लोग आते थे, एक सर्फ आते थे, एक क्लर्गी आते थे और एक फ्यूडल आते थे। ठीक है, फ्यूडल आप जानते हैं, a person who has general authority over others. Feudal वो होते थे जागीरदार या जमींदार जिनका दूसरों के ऊपर आधिपत्य था। क्लर्गी कौन होते थे? People who perform religious ceremonies in Christian church. चूंकि उस समय क्रिश्चियनिटी बहुत ज़्यादा अपने आप में थी। आप जब आप सो, आ, मेरा एक वीडियो है emergence of social thought, emergence of social thought जब आप पढ़ेंगे ना तो उसमें देखेंगे कि किस तरह से सत्रहवीं, सोलहवीं, पंद्रहवीं शताब्दी के समय पूरा जो था वो क्रिश्चियनिटी बहुत हावी था और नाइन्थ सेंचुरी, इलेवेंथ सेंचुरी के आसपास भी क्रिश्चियनिटी बहुत ज़्यादा हावी था। तो उस समय एक क्लर्गी ग्रुप भी होता था। क्लर्गी जो रिलीजियस सेरेमनीज करता था उनको पॉलिटिक्स से और एडमिनिस्ट्रेशन से ज़्यादा मतलब नहीं होता था। और जो सर्फ होते थे, सर्फ क्या करते थे, वो उस ये फ्यूडल की जो ज़मीनें होती थी, जागीर जागीरदारों की जो ज़मीनें होती थी, उस पर ये काम करते थे और उन्हीं से अपना जीवन यापन चलाते थे और लैंड ओनर जो बोलता था उसको इनको काम करना था। मतलब कि फ्यूडल जो थे वो स्ट्रेटा में हाईएस्ट पोजीशन पे थे, इन बिटवीन क्लर्गी थे और लोएस्ट पोजीशन जो होती थी वो सर्फ की होती थी। इसी तरह कास्ट एंड सोशल क्लास भी, आप कास्ट को जानते हैं, जाति भी एक स्तरीकरण का प्रमुख आधार है, प्रमुख फॉर्म है, major form of stratification. Caste में क्या है, टाइप्स ऑफ सोशल स्ट्रैट, ये भी एक Social Stratification का टाइप है जिसमें हम occupation, status, rights are fixed by birth, जो कि जन्म के आधार पे ये सारी चीजें फिक्स्ड हो जाती थी। जैसे जो ब्राह्मण में जन्म लेता था उसको ब्राह्मण के सारे अधिकार मिलते थे, जो क्षत्रिय में जन्म लेता था उसको क्षत्रिय के आधार पे मिलते थे। और सोशल क्लास जो क्या हुआ, ये बाद का फैक्टर आया, कास्ट के बाद क्लास आया कि हम बाय बर्थ नहीं देखेंगे, हम बाय उनके जो काम है उनके आधार पे देखेंगे। ये सोशल क्लास जो था वो इकोनॉमिक फैक्टर के आधार पे था, मतलब जिसके पास संपत्ति ज़्यादा वो ऊंचे क्लास में रहेगा, जिसके पास संपत्ति कम वो नीचे क्लास में रहेगा। ठीक है, तो ये basically these are the forms of stratification. अब मैं यहाँ पर एक चीज़ और पढ़ाऊंगी बहुत शॉर्ट में, Social Stratification के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, samajik starikaran की क्या-क्या विशेषताएं हैं। आपने बहुत अच्छे से Social Stratification का कंसेप्ट समझा तो आप ये विशेषताएं भी समझते होंगे कि Stratification इज सोशल, ये एक सामाजिक कॉन्सेप्ट है, मतलब कि ये समाज ने इसको जन्म दिया।
जो नेचुरल था, नेचुरल तो डिफरेंसेस था, पर डिफरेंसेस में कोई ऊपर होगा, कोई नीचे होगा, कोई बीच में होगा, ये जो स्ट्रेटिफाइड कर दिया चीज़ों को, इसने तो समाज ने किया ना। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि social stratification is a social concept, मतलब इसको समाज ने जन्म दिया है। इट इज एंशिएंट, मतलब जब से समाज चले आ रहा है तब से Stratification का भी कंसेप्ट है। ऐसा नहीं है कि आज के औद्योगिक क्रांति के दौर में या वैज्ञानिक क्रांति के दौर में या औद्योगिकीकरण या आधुनिकीकरण के दौर में ये कंसेप्ट आया, बिल्कुल ऐसा नहीं है। It is an ancient concept. It is in diverse form. इसके बहुत फॉर्म्स है, अभी हम लोग पीछे वाले स्लाइड में पढ़ेंगे क्या क्या फॉर्म्स है। ये क्लास के रूप में भी Social Stratification दिखाई देता है, क्लास के रूप में भी दिखाई देता है, एस्टेट के रूप में भी दिखाई देता है, स्लेवरी के भी रूप में दिखाई दिया है। तो अलग अलग तरीके से हमें दिखाई देता है, ठीक है। It is man made and natural. Social stratification जो है वो मैन मेड भी है और नेचुरल भी है। नेचुरल मतलब कि जैसे सेक्स हुआ, वेट हुआ, सॉरी हाइट हुआ, ये सब क्या है, ये सब नेचुरल है, ठीक है। जेंडर पे हमारा जो सेक्स है वो नेचुरल है, मतलब ये स्त्री है और ये पुरुष है। अब जेंडर जब आया कि स्त्री जो है वो निम्न है और पुरुष जो है वो श्रेष्ठ है, ये मैन मेड हुआ। जो गोरा है और काला है, पर गोरे अच्छे हैं और काले बेकार हैं, ये जो कॉन्सेप्ट आया हमारे समाज में, ये मैन मेड कॉन्सेप्ट है। तो Stratification हमें नेचुरल वे में भी दिखता है, हमें मैन मेड में भी दिखता है। और Social Stratification कंसिक्वेंशियल है, मतलब इसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बेसिकली दो इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, लाइफ चांसेस के ऊपर इसका प्रभाव पड़ता है और हमारे लाइफ स्टाइल के बारे में। अब दोनों में बेसिक डिफरेंस समझ जाइए। लाइफ चांसेस में क्या है, जो mortality, longevity, physical and mental illness, marital conflict, separation, divorce, ये सब लाइफ चांसेस के ऊपर चीजें आती हैं। और लाइफ स्टाइल मतलब हमारा घर का तरीका क्या है, हमारे रहने का क्षेत्र कैसा है, हमारी पढ़ाई लिखाई कैसी है, हमारे मनोरंजन के साधन कैसे हैं, मोड ऑफ रिक्रिएशन कैसा है, these all are life style, ठीक है। तो आपको Social Stratification के कैरेक्टरिस्टिक्स भी समझ में आ गए। मैं यहाँ पर कुछ बुक्स और आर्टिकल्स को मेंशन की हूँ जो कि Social Stratification टॉपिक से रिलेटेड है। कभी आपको अगर देखिए, मेनली जो Social Stratification की थ्योरी जब हम पढ़ने जाते हैं ना, तो मार्क्सियन थ्योरी है, वेबेरियन थ्योरी है और फंक्शनल थ्योरी है। किंग्सले एंड डेविस का फंक्शनल थ्योरी है, मार्क्स का मार्क्सियन थ्योरी है और वेबर का वेबेरियन थ्योरी है। तीनों ने अलग अलग तरीके से Social Stratification बताए हैं, उसको जब हम थ्योरी पढ़ेंगे तो समझेंगे। बट इससे रिलेटेड बहुत सारी बुक है। अभी आजकल के एग्जाम्स में तो सीधे सीधे कितनी सारी बुक्स पूछ ली जा रही हैं, चाहे वो नेट का एग्जाम हो, चाहे वो पीसीएस का एग्जाम हो, चाहे वो पीजीटी और टीजीटी के पेपर्स हो, उसमें सीधे सीधे बुक पूछ दी जा रही है। इसलिए मैं Social Stratification से इम्पॉर्टेंट वर्क लेके आई हूँ, जैसे जी ए जैक्सन की बुक है social stratification. Class status and power, ये लिपसिट एंड बेंडिक्स की है, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है class status and power. Structure structured social inequality, ये हेलन हेलर की बुक है। इनइक्वालिटी क्रिस्टोफर जेंक्स की बुक है। रीडिंग इन Social Stratification, ये again it is important book, Melvin Tumin की है। सोशल इनइक्वालिटी आंद्रे बेतई की बुक है। Social Stratification मेलविन ट्यूमिन की बुक है। Classes in modern society TB Bottomore, again it is important book, TB Moto Bottomore, classes in modern society. Class and class conflict in industrial society Ralph Dahrendorf, again it is important book. Next, psychology of social class, a study of class consequences, ये है रिचर्ड सेंटर्स की। क्लास इन अमेरिकन सोसाइटी, ये लियोनार्ड रिजमैन की है, ये भी बुक्स पूछी जाती है। Class and American society. Power and privilege, a theory of social stratification, that is the book related to Lenski, ये लेंस्की की बुक है। तो beside these edited books and volumes, debate on approach to social stratification. अब सोशल अब इन बुक्स के अलावा बहुत सारे Social Stratification के अप्रोचेस पे भी डिबेट है कि Social Stratification को वाकई हम समझे कैसे, मार्क्सियन थ्योरी के आधार पे समझे कि वेबेरियन थ्योरी के आधार पे समझे कि स्ट्रक्चरल फंक्शनल थ्योरी के आधार पे समझे। तो इससे रिलेटेड मैं वीडियो आगे बनाऊंगी। ये वीडियो ऑलरेडी बहुत लॉन्ग हो रहा है तो इसको मैं यहीं पर फिनिश करती हूँ और क्षमा करते रहिएगा, साथ देते रहिएगा और खूब पढ़ते रहिए और एंजॉय करते रहिए। Till then, good bye, take care.